Karwa chauth हिंदुओं का एक प्रमुख त्योहार है। यह भारत के जम्मू, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, मध्य प्रदेश और राजस्थान में मनाए जाने वाला पर्व है। यह कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी को मनाया जाता है। यह पर्व सौभाग्यवती सुहागिन स्त्रियाँ ही मनाती है। यह व्रत सवेरे सूर्योदय से पहले लगभग 10 बजे से आरंभ होकर रात में चंद्रमा दर्शन के उपरांत संपूर्ण होता है। karwa chauth को संस्कृत में करक चतुर्थी भी कहा जाता है। ग्रामीण स्त्रियों से लेकर आधुनिक महिलाएं तक सभी नारियां karwa chauth का व्रत बड़ी श्रद्धा एवं उत्साह के साथ रखती है। शास्त्रों के अनुसार यह व्रत कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की चंद्रोदय व्यापिनी चतुर्थी के दिन करना चाहिए। पति की लंबी उम्र और अखंड सौभाग्य की प्राप्ति के लिए इस दिन भालचंद्र गणेश जी की अर्चना की जाती है। karwa chauth में भी संकष्टी गणेश चतुर्थी के जैसे दिन भर उपवास रखकर रात में चंद्रमा को देखने और पूजा देने के बाद ही भोजन करने का विधान है। अभी के समय में karwa chauth का व्रत अधिकतर महिलाएं अपने परिवार में प्रचलित प्रथा के अनुसार ही मनाती है, लेकिन अधिकतर स्त्रियां सारा दिन भूखी पेट रहकर ही चंद्रोदय की प्रतीक्षा करती है। कार्तिक कृष्ण पक्ष की चतुर्थी को karwa chauth व्रत करने का विधान है। इस व्रत की विशेषता यह है कि केवल सौभाग्यवती स्त्री को ही यह व्रत करने का अधिकार है। स्त्री किसी भी आयु, जाति, वर्ण, संप्रदाय की हो, सबको इस व्रत को करने का अधिकार है। जो सौभाग्यवती सुहागिन स्त्रियां अपने पति की आयु, स्वस्थ एवं सौभाग्य की कामना करती है, वह यह व्रत रखती है। यह व्रत 12 वर्ष तक अथवा 16 वर्ष तक निरंतर प्राप्ति वर्ष किया जाता है। अवधि पूरी होने के पश्चात इस व्रत का उद्यापन किया जाता है। जो सुहागिन स्त्रियां आजीवन रखना चाहे वे जीवन भर इस व्रत को कर सकती है। इस व्रत के समान सौभाग्यदायक व्रत अन्य कोई दूसरा नहीं है। इसीलिए सुहागिन स्त्रियां अपने सुहाग की रक्षार्थ इस व्रत का सही पालन करें। भारत देश में वैसे तो चौथ माता जी की कई मंदिर स्थित है, लेकिन सबसे प्राचीन एवं सबसे अधिक ख्याति प्राप्त मंदिर राजस्थान राज्य के सवाई माधोपुर जिले के चौथ का बरवाड़ा गांव में स्थित है। चौथ माता के नाम पर इस गांव का नाम बरवाड़ा से चौथ का बरवाड़ा पड़ गया। चौथ माता मंदिर की स्थापना महाराजा भीम सिंह चौहान ने की थी। एक समय की बात है कि एक करवा नाम की पतिव्रता स्त्री अपने पति के साथ नदी किनारे एक गांव में रहती थी। एक दिन उसका पति नदी में नहाने गया। नहाते समय वहां एक मगरमच्छ ने उसका पैर पकड़ लिया। वह करवा करवा कह अपने पत्नी को पुकारने लगा।
उसकी आवाज़ सुनकर उसकी पत्नी करवा भागी चली आई और आकर मगर को कच्चे धागे से बांध दिया। मगर को बांधकर यमराज के यहाँ पहुंची और यमराज से कहने लगी, हे भगवान, मगर ने मेरे पति का पैर पकड़ लिया, आप अपने बल से उसे नरक में ले जाओ। यमराज बोले, अभी मगर की आयु शेष है, अतः मैं उसे नहीं मार सकता। इस पर करवा बोली, अगर आप ऐसे नहीं करोगे तो मैं आपको श्राप देकर नष्ट कर दूंगी। ये सुनकर यमराज डर गए और उस पतिव्रता करवा के साथ आकर मगर को यमपुरी भेज दिया और करवा के पति को दीर्घायु दी। और यमराज ने कहा, हे करवा माता, जैसे तुमने अपने पति की रक्षा की वैसे सबके पतियों की रक्षा करना। दोस्तों, अगर आप इस चैनल पे पहली बार है और ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए।